नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अभी मार्च स्टार्ट हो गया है। अगर आपने गर्मियों के जो फूल है वो अभी तक नहीं लगाए हैं तो मैं आपको आज बताऊंगा कौन कौन से फूल जो है आप गर्मियों के लिए अभी लगा सकते हैं। अगर आपने फरवरी में लगाए हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं लगाए हैं तो अभी भी आप लगा सकते हैं। वैसे मैंने आपको फरवरी में बताया था कि बीज लगा लीजिएगा जो गर्मियों के वो, अगर आपने उस टाइम पे नहीं लगाए तो आप लगा सकते हैं। ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा फरवरी मार्च में, क्योंकि अभी जो है जर्मिनेशन जल्दी होगी। फरवरी में थोड़ी ठंड होती है तो थोड़ा लेट जर्मिनेशन हुई होगी, तो अभी जब सीड लगाएंगे तो बहुत जल्दी जर्मिनेशन हो जाएगी, क्योंकि धूप काफ़ी तेज़ निकलती है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मार्च में हम कौन कौन से फूलों के बीज लगा सकते हैं, और सारे जो बीज के पैकेट है वो मैं ले आया हूँ। मैं भी इनको ग्रो करूँगा, कुछ तो मैंने लगा दिए हैं, कुछ अभी मैं और लगाऊंगा। तो चलिए एक एक करके मैं आपको सीड्स बताता हूँ कौन कौन से हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो सीड है वो है Cosmos का। Cosmos के जो सीड्स है ये वाले, इसके अंदर जो है येलो और ऑरेंज सा कलर जो होता है, दो कलर, ये कलर आते हैं। और जो सर्दियों के होते हैं उसमें बाकी जो पिंक कलर वगैरह है वो सर्दियों में आते हैं। तो अभी जो ग्रो करेंगे वो ये वाले ग्रो करेंगे हम, जो येलो और जो ऑरेंज कलर है नारंगी कलर का, ये वाले। तो Cosmos अगर आपने नहीं लगाए तो लगा लीजिए। Cosmos बहुत आसानी से ग्रो करते हैं। मैं अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं तो वहाँ पे मैं रील डालता रहता हूँ और जो स्टोरी है वो डालता हूँ जो मेरे गार्डन एरिया में लगे हुए हैं। काफ़ी खूबसूरत फूल है जो हमने सर्दियों में लगाए थे। तो सेम ऐसे ही अब गर्मियों के लिए हम ये लगाएंगे। उसके बाद जो हमारा अगला फूल है वो है Sunflower का। देखिए, Sunflower के फूल भी मैं लास्ट टाइम भी हमने लगाए थे, मैंने आपको वीडियो में दिखाया था। काफ़ी बड़ा फूल आता है इसका और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो Sunflower अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो इससे ग्रो कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको बता दूं, अगर आप Sunflower ग्रो करते हैं तो इसके जो सीड्स हैं ये अगर आप हार्वेस्ट कर लेंगे तो नेक्स्ट टाइम आप यही सीड्स जो है दोबारा से ग्रो कर सकते हैं। मैं ऐसा कर चुका हूँ। मैं जो है जैसे जो हार्वेस्ट करता हूँ वही सीड्स मैं पहले ग्रो कर लेता था तो वो ग्रो हो जाते थे। क्योंकि अभी हमने स्टोर स्टार्ट कर दिया है। अगर आप में से किसी को नहीं पता तो मैं बता दूँ, हमारा एक स्टोर है Mammal Bonsai डॉट in, उस पर आपको ये सारे सीड्स जो है वो मिल जाएंगे। पहले हम जो है इस तरह की पैकिंग जो है हमने रखी थी, जो छोटे पाउच थे जो कि दस पंद्रह बीस रुपए तक के आपको एक पाउच इस तरह का मिल जाएगा। ये पैकिंग भी अभी हमारे स्टोर पर है, जो कि आपको अगर कम सीड चाहिए तो आप ये वाली पैकिंग ले सकते हैं। लेकिन आपको इस तरह का जो पैकेट है वो भी इस बार मिल जाएगा। ये शिकागो कंपनी का है, तो ये पैकेट आपको जो है हमारे स्टोर पर इस बार मिल जाएगा। जो जो सीड्स आपको दिखाऊंगा ये सारे उस स्टोर पे आपको मिल जाएंगे। तो Sunflower आप ग्रो कर सकते हैं, ये पूरी गर्मी चलेगा और काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग करता रहेगा। दोस्तों, अगला हमारा जो फूल है वो है Zinnia का। देखिए, Zinnia के जो फूल है गर्मियों में काफ़ी लोकप्रिय होते हैं, क्योंकि Zinnia गर्मियों में लगाए जाते हैं हमारे यहाँ पे।
तो Zinnia के जो फूल है काफ़ी कलर के, जैसे कि डेलिया सर्दियों में आते हैं रंग बिरंगे, वैसे ही जो Zinnia ये भी काफ़ी कलर के आते हैं। लास्ट टाइम भी हमने Zinnia लगाया था और उसमें बहुत खूबसूरत फूल आए थे, रंग बिरंगे फूल आते हैं इसमें, जैसे कि आपको दिख रहा होगा फोटो में। तो Zinnia भी आप ग्रो कर सकते हैं, पूरी गर्मी चलेंगे और बहुत अच्छे से फ्लोरिंग करेंगे। Zinnia के सीड्स भी अगर आप हार्वेस्ट करते हैं तो नेक्स्ट टाइम उनको भी आप ग्रो कर सकते हैं। अगला हमारा जो फूल है वो है Morning Glory का। Morning Glory की काफ़ी क्वेरी आ थी कि Morning Glory के सीड्स चाहिए हमें, तो स्टोर पे ये आउट ऑफ स्टॉक थे, लेकिन अभी जो है Morning Glory आपको मिल जाएंगे। छोटे पैकेट में जो हमारा इस तरह की पैकिंग है इसमें भी आपको मिल जाएगा, और इस तरह की बड़ी पैकिंग लेनी है तो इसमें भी आपको मिल जाएगा। तो Morning Glory आप अभी भी ग्रो कर सकते हैं। ये भी पूरी गर्मी जो है फ्लोरिंग करते हैं। ये विंटर में जाके जो है इनकी पत्तियां जब तेज़ ठंड पड़ती है तब ख़राब होती है वाइन की, अदरवाइज ये पूरा टाइम आपको फ्लोरिंग करते रहेंगे। बहुत खूबसूरत लगते हैं मॉर्निंग में जब खिलते हैं। दोस्तों अगला हमारा जो फूल है वो है Sunflower Miniature के जो फूल है वो छोटे छोटे ही आते हैं, छोटे छोटे फूल होते हैं। लास्ट टाइम भी हमने इसको लगाया था और इसका जो जो कलर है येलो और इसके बीच में जो ब्लैक्स है ये काफ़ी खूबसूरत लगता है। लास्ट टाइम मैंने लगाया था और आपको वीडियो बन... लास्ट टाइम जब हमने लगाया था तो मैंने आपको वीडियो में दिखाया भी था तो किस तरह के ये फूल आते हैं। दोस्तों अगला हमारा जो फूल है वो है Vinca. दोस्तों Vinca का जो फूल है इसके बीज भी आप अभी लगा सकते हैं। अभी लगाएंगे तो क्या पूरा टाइम चलेंगे। और Vinca एक ऐसा plant है जो कि एक बार आपने लगा लिया तो ये परमानेंट plant होता है। अच्छे से केयर करेंगे तो परमानेंट रहेगा। और इसमें भी जब फूल आएंगे तो उसके बाद जो सीड्स बनते हैं उनको भी आप हार्वेस्ट कर सकते हैं और इसको लगा सकते हैं। अगला जो हमारा फूल है वो है Gompherena का। आपको याद होगा मेरे यहाँ पे आंगन में जो है Gompherena के plant लगे हुए थे। मैंने आपको फूल की जो है वीडियो भी I think दिखाई थी और जो स्टोरी है हमारी इंस्टाग्राम पे वो भी डाली थी। आप इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि जो भी मैं सीड्स वगैरह लगाता हूँ उनकी जो अपडेट है, जो फूलों की अपडेट है, वो सब जो है इंस्टाग्राम पे रील के थ्रू या जो इंस्टाग्राम पे स्टोरी है उसमें डालता रहता हूँ। तो Mammal Bonsai के नाम से ही जो है हमारा इंस्टाग्राम है, वहाँ पे ज़रूर फॉलो कीजिए। तो Gompherena भी आप लगा सकते हैं, Gompherena के मिक्स सीड्स है इसके अंदर। दोस्तों अगला हमारा जो फूल है वो है Marigold का। देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया Marigold जो है दो टाइम पे लगता है, एक तो सर्दियों में एक गर्मियों में। तो गर्मियों का जो है वो फरवरी से लगना शुरू हो जाता है, फरवरी मार्च में आप लगा सकते हैं। और उसके बाद जब जब आप सर्दियों के लिए लगाएंगे तो वो जून जुलाई में लगता है। तो अभी अगर आपको Marigold चाहिए तो ये Marigold आप ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों अगला हमारा जो फूल है वो है Tithonia का। देखिए इसका भी फूल हमने लास्ट टाइम लगाया था और लास्ट टाइम जब मैंने इसके plant लगाए थे वहाँ पे क्या उसके सीड्स बिखर गए थे, तो वो सीड्स ग्रो हो गए। और अभी इसका जो plant है क्योंकि वो अपने आप ग्रो हुआ था तो वो उसके plant अभी इतने बड़े बड़े जो है मेरे गार्डन एरिया में हो गए हैं, तो उनमें जो फ्लोरिंग है कुछ टाइम बाद स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके सीड्स भी आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। अगला जो फूल है वो हमारा Balsam का है। देखिए Balsam को मैंने विंटर में ट्राई किया था, लेकिन विंटर में क्या है तेज ठंड से ख़राब हो जाते हैं, लेकिन इस टाइम में आप लगाएंगे तो काफ़ी समय तक जो आपके पास जो है Balsam के plant लगे रहेंगे। मैं दोबारा से Balsam के सीड्स मैं डाल के आया हूँ, I think दो दिन पहले मैंने डाले हैं। ये जो पैकेट है सीड्स का, इसमें मिक्स कलर है Balsam के।
अगला जो हमारा फूल है वो है सन गोल्ड का। देखिए सन गोल्ड जो है ये भी एक Sunflower की वैरायटी है। इसका जो फूल है काफ़ी खूबसूरत आता है। इसका जो फूल है वो भरा भरा सा रहता है, पत्तियां छोटी छोटी होती है जो कि दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये भी पूरी गर्मी आपको फूल देता रहेगा, काफ़ी बड़ा इसका फूल आएगा। तो ये भी आप ग्रो करना चाहें तो कर सकते हैं। अगले जो सीड्स मैं आपको बताऊंगा वो क्या है, फूलों के नहीं है, लेकिन ये भी हमें जो है गार्डन में गर्मियों में ज़रूर लगाना चाहिए, वो है Kochia का। Kochia के जो plant होते हैं वो क्या होते हैं, जैसे ग्रीन कलर के होते हैं और उनकी शेप जो है ऑटोमेटिक इस तरह से हो जाती है, जो टपोरी टाइप में जो हम plant बनाते हैं वैसे ही ऑटोमेटिक हो जाते हैं। तो Kochia को आप ग्रो कर सकते हैं इस टाइम पे। और Kochia क्या है, अगर आप अच्छे से केयर करते हैं तो काफ़ी लंबे समय तक चलता है। जब ये विंटर आने लगता है तो इनकी पत्तियाँ जो है वो थोड़ी थोड़ी रेड कलर की होने लगती है, तो तब भी ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो Kochia के सीड्स अभी आप डाल सकते हैं। अगला हमारा plant है Portulaca का। देखिए ये भी काफ़ी फेवरेट है, लास्ट टाइम ये सबसे ज़्यादा सेल हुआ था क्योंकि सभी चाहते हैं कि उनके पास Portulaca के plant ज़रूर हो। Portulaca भी एक परमानेंट plant होता है। एक्चुअली में क्या है, ये एक सकुलेंट plant होता है। तो इसकी, इसके जो फूल है वो गर्मियों में ढेर सारे खिलते हैं। तो इसके मिक्स कलर है ये। Portulaca के सीड्स लगाने का वीडियो भी शायद मैंने बहुत पहले डाला था एक बार। तो इसके सीड्स लगाने आसान है, एक बार इसके सीड्स लगा कर छोड़ दीजिए। एक बार अगर सीड्स ग्रो हो गए तो उनकी ज़्यादा केयर की जरूरत नहीं होती, क्योंकि ये सकुलेंट plant है, पानी कम देना होता है इनको। तो ये भी आप ग्रो कर सकते हैं। और एक बार अगर plant ग्रो हो गए तो उनकी जो कटिंग है आप उनसे भी इनको ग्रो कर सकते हैं। अगला हमारा जो plant है वो है Gaillardia का। देखिए Gaillardia को जो है ब्लैंकेट फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे मैंने पहले मेरे यहाँ पे गार्डन एरिया में बहुत सारे Gaillardia मैंने लगाए हुए थे। अभी जो है मंदिर वाला जो एरिया है वहाँ पे कुछ Gaillardia के plant लगे हुए हैं। तो ये जो है ये एक ऐसा फूल है जो सबसे ज़्यादा समय तक चलता है, यानी कि आप फरवरी में इसके सीड्स लगाते हैं तो ये पूरी गर्मी यानी कि सर्दियाँ आने तक जो है आपको फूल देता रहेगा। इसमें जो है दो कलर आते हैं मोस्टली, एक तो रेड रेड कलर से आता है और दूसरा येलो कलर आता है। तो ये आप ज़रूर लगाइए Gaillardia. एक बार आपने ये लगा लिया तो अपने आप जो है, अगर आपने गार्डन एरिया में लगाया तो वहाँ पे क्या है, ये सीड्स अपने बिखेर देता है और हर बार जो है वहाँ पे जो फूल है वो ग्रो होते रहेंगे, अपने आप इसके plant जो है ग्रो हो जाएंगे टाइम आते ही। तो अगला जो हमारा plant है वो है Cockscomb का। Cockscomb के जो plant है वो भी अभी लगाए जाएंगे। ये मिक्स कलर है, इसके अंदर काफ़ी तरह के कलर जो है फूलों के आते हैं, जैसे कि येलो, ऑरेंज, रेड कलर का, इस तरह के जो फूल है इस पे आते हैं। और इसको जो है मखमली के नाम से भी जाना जाता है, मखमली के फूल के नाम से, क्योंकि इसके जो फूल है वो मखमल के जैसे सॉफ्ट होते हैं बिल्कुल। इसको भी अगर आप ग्रो करना चाहें तो इस टाइम पे ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों हमारा लास्ट जो फूल है वो है Celosia. Celosia और Cockscomb के जो सीड्स है बिल्कुल सेम होते हैं। इसके जो फूल हैं वो थोड़े से स्पाइक टाइप में होते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक स्पाइक सी निकलती है, उस तरह के फूल होते हैं। ये भी रंग बिरंगे काफ़ी रंगों के आते हैं। तो ये जो है इसको भी आप ग्रो करना चाहें तो इस टाइम पे ग्रो कर सकते हैं मार्च में। देखिए वैसे तो इनको हम बाद में अप्रैल में भी कर सकते हैं, लेकिन जितना आप लेट करेंगे उतना ये देर से फ्लोरिंग स्टार्ट करेंगे, इसलिए अभी मार्च में अगर लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों ये कुछ सीड्स हैं, आप मुझे बताइएगा कि आपको सबसे अच्छा फूल जो है इनमें से कौन सा लगता है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।